एक से एक धमाकेदार कॉमेडी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजी मतलब कैश में चाहिए तो मैं तेरे को इद्रिच मारेगा और चेक में चाहिए तो यह उठा के कहीं हो ले जाके मारेगा फैसला तेरे को करना है जल्दी जल्दी फटापट बोल टाइम नहीं है अपने पास है इनको कैसी दे दो और थोड़ा कम पड़ेगा ना तो हम दोनों देंगे यह महराष्ट्रा और यूपी बैंक का नोट एक दाम कड़ा करता है अभी अभी आपने कहा कि हम सब अपनी गलती की बज़े से अपना कल और आने वाला कल खोच चुके हैं पर आपने तो कुई गलती नहीं की तो फिर आपका बेटा ऐसा क्यों कर रहा था नरीमान मेरा बेता नहीं है मेरा क्लोज फ्रेंड हो मेरी कोई और मलarrassक नहीं थी मैं बिलकुल अकेला हो गया था और मेरी वाइफ के गुजरने के बाद अ मी को मेरी गोड में दिया और बुला कि आज से नरी मन तारो डिक्रोच उस तेम मेरे कु लगा कि आएम दे हैपिएस मैं इन दे वर्ल्ड लेकिन अब लग रहा है कि मेरे सिर्जास्ती बद नसीब इस दुनिया में कोई आद्मी नहीं होगा नरीमान के इस क्रूर वेवार के कोई तव जह रही होगी हाँ वजे थी क्या उसको पचास करोड रुपया मिलने वाला था पचास आपके बाद इतना बैसा है सोरी मैं तो आपके बाद इतना बैसा है आपको पटीचर समझाता है अरे नहीं नहीं बावा मैं गरीब मानस मेरा बैंक बैलन्स और शेर्ज और डिवीडन पकर के शायद तीस-चालीस लाख होगा लेकिन उस हराम के जने नरीमान के पास पचास करोड कहा स मिलने वाले थे उसको मेरे बंगलो को तोड़कर उदर एक रेसिदेंशल टावर बनाने का प्लान था जो आजकल हर जगे पे कॉमन हो गए पनाइसीच एक बिल्दर ने नरीमान को पचास करोड रुपय का ओफर किया पन मैंने मना किया आपने नरीमान के एक्शल फार्दर मिस्टर होमी को नरीमान की ये बात नहीं बताई बताया तभी तो मालूम पड़ा के ये सारा डिमॉलिशन और तॉर्चर का प्लान और किया एक रादरा मिस्टर होमी का था? येस इसके पहले कितना पिस्टन जी का घर खुरा के होमी खा गया था साला मेरे को बोलता है कि ये जुना तुटेला सरेला बंगलो तू मरने के बाद तेरे साथ में लेकर जाने बाला है अने बिल्दर तेरे को पचास करोड रूपया देता मैं ने एक ऐसा स्पेशल क्लॉज रखा था जिसमें लिखा था कि जब तक नरीमान का बच्चा 25 साल का न हो जाए तब तक नरीमान इस बंगलों का एक हीट भी नहीं कोड़ सकता है ना तो उसको बेज सकता है बस सिर्फ केर टेकर रह सकता है और नरीमान का बच्चा भी अपन पच्चिस साल तक मैं जिन्दा रहने वाला नहीं हूँ मेरे मरने के बाद जो भी होगा सो होगा लेकिन मैं ये बंगलों बेचने नहीं दूँगा नहीं दूँगा नहीं दूँगा नहीं दूँगा नहीं दूँगा और इससे पहले ये कुत्ता लोग मेरे कुपागल करके मेंटल SLM में भेज के मेरा बंगलो खा जाए मैं खुट कल सामको घर से भाग गया ताकि नेक्स स्टेप क्या ले सको ये सोचते हुए नेक्स मॉर्निंग मैं न्यूस पेपर पढ़ते बैथा था तभी तुम तीन लोगों को पैसे को लेकर लरते जगरते देखा और तभी मुझे मालूम हुआ कि मैं अकेला नहीं हूँ मेरी तरह और भी लोग दुखी है और मैंने तुम तीनों के साथ इस जर्णी में ज्वाइन करने का सोच लिया मतलब आप जान बूच कर मेरी टैक्सी के सामने आये थे सौरी माफ करना सौरी क्या अगर टाइम पर ब्रेक नहीं लगता तो तो मर जाता था मेरी नालायक उलाद के हाथों से मरने से अच्छा है तुम लोग अच्छे दिल वाले हो उनके हाथ से मही मरू नरीमान ने तो मेरे कु डुखी कर दिया था पंडिक्रा तुम लोगों ने मेरे कु डुखी कर दिया परफ साब मेरे को आपका मोबाल चाहिए कि न्यूज पेपर में था हाँ नरीमन तुम पैसे रेडी रखो मैं तुम्हारे पापा को लेकर आ रहा हूं इधर इंस्पेक्टर परब, गाली बाबा, भरी चरन और विलियम को लेके उसके ACP के पास गया और नरीमन के अगेंस एक्शन लेने का बात किया और उधर फारुक मेरे को गैरेज लेके गया सैतान के हवाले करने हम सब उसके इस हरकत पर शौक थे कि इतना सब मालूप पढ़ने के बाद भी हारुक पैसे का लालची कैसे हो सकता है पन फिर जो हुआ वो अनेक्सपेक्टेड था बारुक में पंप में आ फूपा प्रणास्वेट प्रणास्वेट हूँ है, है अगे है है? अहाँ है वा को दो स्रीपार्थी तू फारुक है देखो यहां इनाम का पैसा को लेकर थोड़ा कन्फ्यूजिन है वह दोनों कहता है कि उन्होंने मेरे पपा को ढूंडा है और तू बोलता है कि तुने तो अब हम क्या करें तू ही बोल के तो उनको इनाम देदे कैश में अपन को रले ना देना नहीं है तू मेरे को खाली इतना बता कि तेरे को अब अपन से कैसे लेना है उन्हें मतलब इस में जाहिए तो मैं तेरे को बोल टाइम नहीं अपने पास है इनको कैसी दे दो और थोड़ा कम पड़ेगा ना तो हम दोनों दे देंगे यह महराष्ट्रा और यूपी बैंक का नोट एक दाम कड़क रेड़ी क्या बात करता है जैने एक्स्प्रेस बनके मारूं या पाहु बली बनके मारूं तुम मारू अरे वारे मेरे छोटे दबंग दबंग अभी दे को स्टिंग हम कि अच्ट तरी की तो तो ही आख जाला जो देखा सुन्दे से मारे जारा एक अपर को मारता है उसको क्या मारते हो तो अल्ड़ी मरे ले उदर जाके उच्णा हरम खोर बेटा कुछा के मार जा जल्दी यह लेख साले यह लेख सोचे हैं यह जब मार रहा है तो हम जीच में काहट को देगा अण पडसा क्हार ढ़ हम खालगलों खर्ण पुड़ी पर क्न से उच्च अपरु़ीच मेह और खो आत्र... कि वोच जो रिए आजए वाई वोचि परिए वो जौपट्ट फोचिंए वैज्चिंए अज़ा हम्हा कि और में पर रच्पने आज़ा की डिस्ताइब इस का बढ़ै यदि राजपाली अज़ाद अज़ा आज़ा इस ताइल भाई तो नाइस, पर इन सब के पास पैसे कहा से आए? मैंने दिये पैसे, ऐसा है ना अनुप्रिया, कफन में जेब नहीं होती है, हम मरने के बाद अपना जो भी चीज है, वो साथ ले नहीं जा सकते, तो इधर इस दुनिया में किसी और के काम आ जाए, तो इमा प्रॉब्लेम सूचे है, और आपने इन सब को अपने बंगले में भ कितना अमीर है, तो तेरा बैंक बैलन्स और प्रॉपर्टी नहीं गिनना, सिर्फ तेरी आखों से, एक दो हांसू बहा कर देखना, तेरी आजू-बाजू, तेरे आशू पोचने वाले कितने है, इसलिए मैंने मेरा बंगलो ट्रस को दे दिया है, और गल्टेकर बनाय है, मे स्क्यूज मी सर्, नरीमान और नौहित का क्या हुआ अपने बताया नहीं, यह बात टेलिविजन चैनल पे नहीं बता सकता है, थोड़ा सिक्रेट है, मैंने क्या किया, नरीमान और नौहित को अपना एटम्टु मर्डर का चार्ज लगा के जेल में अंडर करवा दिया, और म यह बातान की चाल चलने का जरूरत परता है, और यह आइडिया मैंने इंस्पेक्टर परब से होगे बाबा, आवे साम मस्त है, फाल तुमें इनका और हमारा चाहूँगे, जदर द्यान दो, अपना चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-मत करो, यह है वामन, हालो, मिल परण चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप-चुप ओके बाबा ने सब को छोड़ दिया सिर्फ दो चीजे नहीं छोड़ी एक हुका गुडगुड़ा ना दूसरा जो है क्या करूं मैं तुम्हें क्या होटल में अपनी पडोशन नचवाने के लिए रखा है भांडू मैं इंट्रभूदू के तुम्हारे होटल के जमेले जेलू तो खेखेखेखेखेख विए फिनिश अरे भाबा का खतम हुए अब एब भूत नहीं के एक बात बता हो बहुत में अभी तो चिलंकरम भी नहीं हुई थी ये काली रंडे वाली और जलिए कहां चली गई बे और दमने कुछ गलत काया क्या अनियु भाबबा हमने तो विड अच्छा